तो बच्चों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। Bihar medical, UGMAC, MBBS, BDS और वेटनरी साइंस के काउंसलिंग का डेट जो है वो आ चुका है। फॉर्म ऑनलाइन 15 से 19 अगस्त तक होना है और आपकी मेरिट लिस्ट जो है वो 21 अगस्त को आएगी और आपका काउंसलिंग जो है वो 25 अगस्त के बाद स्टार्ट हो जाएगा। अगर फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट की बात करें तो अगस्त के अति सॉरी सितंबर के फर्स्ट वीक में आपका फर्स्ट राउंड का सीट अलॉटमेंट आ जाएगा। बच्चों, इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस के सीट मैट्रिक्स के बारे में कि कितने गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं बिहार में, किस कॉलेज में कितनी सीट है, बिहार में कितने प्राइवेट कॉलेजेस हैं, किस कॉलेज की कितनी सीट है, इसके बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। बच्चों, अगर आपने पूरा डिटेल वीडियो नहीं देखा है तो एक वीडियो मैंने गवर्नमेंट कॉलेजेस के ऊपर बना दिए हैं जिसमें टॉप कॉलेजेस कौन कौन से हैं, किसकी कितनी फ़ी है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, कौन सा कॉलेज आपके लिए बेस्ट रहेगा, इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, top MBBS college of Bihar. आप लोग उस वीडियो को जा करके देख सकते हैं। गवर्नमेंट और डेंटल कॉलेज की अगर हम बात करें तो टोटल जो कॉलेजेस हैं 14 हैं, जिसमें कि दो डेंटल कॉलेजेस हैं। इस बार गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज आने वाला, सॉरी गवर्नमेंट MBBS कॉलेज आने वाला था, लेकिन अभी तक इस प्रोस्पेक्टस में कोई अपडेट नहीं है। एक फाइनल सीट मैट्रिक्स जो है वो आएगा चॉइस फिलिंग से पहले, अगर उसमें आ गया तो काउंसलिंग में दोनों कॉलेजेस पार्टिसिपेट करेंगे। एक कॉलेज था राम जानकी मेडिकल कॉलेज समस्तीपुर, एक था गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज छपरा। ठीक है, दोनों कॉलेजेस का डिटेल अभी नहीं है, होप सो कि कॉलेजेस जो है वो आ जाए। ठीक है, पीएमसी पटना में देख सकते हैं 200 सीट है, सेंट्रल नॉमिनी 5 गो है, ऑल इंडिया कोटा 30 है और total available seat for state counselling एक सौ पैंसठ है। डीएमसी लहेरियासराय में टोटल जो है 97 सीट स्टेट के लिए है, जेएलएनएमसी भागलपुर 98 सीट्स, एनएमसी पटना में 124 सीट, एसकेएमसी मुजफ्फरपुर में 98 सीट, एनएमसी गया में 98 सीट। ये स्टेट कोटा काउंसलिंग के लिए है। ठीक है बच्चों, कुछ जो है वो ऑल इंडिया कोटा में चला जाएगा। ठीक है, उसके बाद आईजीएमएस पटना में 102 seat, government medical college Bettiah में 102, बिम्स पावापुरी में 102, जननायक कर्पूरी ठाकुर मेडिकल कॉलेज में 85, ईएसआईसी में 50, गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज पूर्णिया में 85 और पटना डेंटल कॉलेज में 30 सीट है और डेंटल कॉलेज जो नालंदा है उसमें 85 सीट है। ये जो सीट है ये कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा बच्चों। ठीक है, टोटल सीट की हम बात करें तो 1321 है, 85% स्टेट कोटे के लिए, टोटल सीट 1630 है और जिसमें कि ऑल इंडिया कोटा के लिए 244 सीट रखा गया है। अगर वहीं हम प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की बात करें जिसमें कि टोटल 9 कॉलेजेस हैं, एक नया कॉलेज जो है वो ऐड हुआ है, एक नया कॉलेज और ऐड होने वाला था लेकिन अभी तक उसका कोई अपडेट नहीं है। हिमालय मेडिकल कॉलेज जो है वो ऐड हो चुका है। टोटल सीट जो है ये 50 है। ठीक है, अनरिजर्व के 50 सीट है। हालांकि इसके वेबसाइट पर आप जाएंगे तो 150 प्लस सीट का इसका एफिलिएशन जो है वो दिखाता है, लेकिन इसको अभी जो है वो 50 सीट ही मिला है। हालांकि नया जो सीट मैट्रिक्स आएगा उसमें सीट बढ़ने की संभावना है। कटिहार मेडिकल कॉलेज में 150 सीट है, माता गुजरी में 100 सीट है। ठीक है, जिसमें कि कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूट है, देख सकते हैं मुस्लिम माइनॉरिटी के कटिहार मेडिकल कॉलेज में 75 सीट है, एनआरआई 23 सीट है और सिख माइनॉरिटी के लिए 30 सीट है।
वहीं आप देख सकते हैं माता गुजरी में 100 सीट, 55 अनरिजर्व के लिए है, 30 सिख माइनॉरिटी के लिए है, 15 एनआरआई के लिए है। नारायणा मेडिकल में 212 सीट है, 128 अनरिजर्व है, जीरो सीट और जीरो सीट और एनआरआई के लिए 38 सीट है, ठीक है। लॉर्ड बुद्धा में 100 सीट, 85 जो है आपको यूआर के लिए, उसके बाद एनआरआई के लिए। नेताजी सुभाष में 100 सीट है, नारायणा मेडिकल कॉलेज में 150 सीट है, आरडीजीएम कॉलेज मुजफ्फरपुर ये पिछले साल का कॉलेज है, इसमें 150 सीट है, ठीक है। कुछ सीट जो है एनआरआई कोटे के लिए है। हिमालय मेडिकल कॉलेज पालीगंज जो नया आया है इसमें 50 सीट दिया गया है, हालांकि नया सीट मैट्रिक्स आता है तो सीट बढ़ने की संभावना है। बच्चों अगर आप प्राइवेट MBBS कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो एक बात गौर से समझ लीजिए, किसी भी काउंसलर के लालच के चक्कर में मत आइए, टॉप कॉलेजेस के लालच के चक्कर में। मेरिट बेस, रैंक बेस ही कॉलेज मिलना है। अगर आप अनरिजर्व सीट पर फॉर्म फिलअप नहीं करते हैं, अगर आप कोई भी काउंसलर अगर आपका एनआरआई कोटे से फॉर्म फिलअप कर देता है तो आपको डबल फीस देना पड़ेगा। मान के चलिए कटिहार मेडिकल कॉलेज का 10 लाख के आसपास फ़ी है तो आपको सीधा 19 से 20 लाख जो है वो फर्स्ट ईयर का फ़ी हो जाएगा। तो एनआरआई कोटे से कभी भी एडमिशन ना लें, फ़ी जो है वो आपका डबल हो जाएगा। वही डेंटल कॉलेज की बात करें तो तीन कॉलेजेज हैं, बुद्धा कंकड़बाग में 100 सीट है, मिथिला माइनॉरिटी में 60 सीट है, सरजू लहरियासराय में जो है वो 40 सीट है और कैटेगरी वाइज सीट जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो गया है, ठीक है। उसके बाद कुछ जो है वो आपको वेटनरी साइंस साइंस और एनिमल हस्बेंड्री के हैं, ठीक है। वेटनरी साइंस एनिमल हस्बेंड्री के भी सीट है जिसमें टोटल 80 सीट है, उसको इसमें 75 सीट है, ठीक है, ठीक है। तो बच्चों डॉक्यूमेंट से रिलेटेड वीडियोस जो है वो आ जाएंगे। जो भी हमारे एक्सपर्ट के थ्रू काउंसलिंग कराना चाहते हैं वो हमारे एक्सपर्ट के थ्रू काउंसलिंग प्रोग्राम में ऐड हो सकते हैं। हमारी एक्सपर्ट की टीम आपके बिहाफ में काउंसलिंग का सारा प्रोसेस करेगी, रैंक बेस्ड चॉइस फिलिंग से लेकर के फॉर्म ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, हर एक चीज़ एक से डेढ़ महीने के काउंसलिंग प्रोसेस को पूरा देखेगी, ठीक है। अगर आप काउंसलिंग अफोर्ड नहीं कर पाते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल के साथ बने रहें। मैं फॉर्म ऑनलाइन से रिलेटेड हर एक चॉइस फिलिंग से रिलेटेड आपके वीडियोज़ बनाऊंगा और आप लोग उस वीडियो को देख करके खुद भी काउंसलिंग कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ जो है आपको पता होना चाहिए कि टॉप कॉलेजेस कौन से हैं, किस कॉलेज की रैंकिंग कितनी है, कौन से कॉलेजेस आपको मिल सकते हैं, आपके रैंक के बेस पे कौन सा कॉलेज है, जिससे आप रैंक बेस काउंसलिंग कर पाएँ और आपको अच्छे से अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो पाए। मेन है चॉइस फिलिंग। चॉइस फिलिंग अगर रैंक बेस नहीं करते हैं तो आपको काउंसलिंग से अच्छे कॉलेज की उम्मीद जो है वो छोड़ देनी चाहिए, ठीक है बच्चों। अगर आपका अच्छा स्कोर है 670-80 के अबव है तो आप जैसे तैसे काउंसलिंग करो, आपको कॉलेजेस मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन लो स्कोर है तो रैंक बेस्ड काउंसलिंग जरूर करवाएं और काउंसलिंग गाइडलाइंस को जरूर फॉलो करें, नहीं तो आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट जब्त हो जाएगा, आपको काउंसलिंग से डिवाइड कर दिया जाएगा और आपको नीट में एक साल बैठने से भी बैन किया जा सकता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, thanks for watching.